नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, खुश रहे लखन जी। Robbie Bano, hello Dharmendra ji, good evening, good evening, very good evening Dharmendra ji. Satyam Soni ji, जय Shri Krishna. Ravi Prince ji, hello ma'am. Uday Singh Bhuria ji, Radhe Radhe. Satyam Soni ji कहाँ है मैम आप? आ गई, बस खाना खा रही थी, थोड़ा सा लेट हो गई। Good evening Roshni Yadav ji, hello hello, आ जाइए जल्दी से लाइव। जय श्री महाकाल। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। डे फोर धुआंधार तरीके से 6 फरवरी का हमारा session. Good evening Gaurav ji, good evening, आ जाइए लाइव जल्दी जल्दी। अंशुल पवार जी, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। श्रद्धा जी नमस्कार, नमस्कार। <clears throat> आज शादियां बहुत है लग रहा है, इतनी सारी बारात निकल रही है इधर बगल से, बहुत सारी शादियां हैं, ठीक है। बाकी आवाज आ रही है कि नहीं ये बताना। जय हिंद ऋतु कौरव जी, जय हिंद ख्याति जी, गुड इवनिंग ख्याति जी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। सभी का स्वागत है आपकी अपनी ruchidharman pathshala में। उम्मीद करती हूँ बच्चों कि आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी, ईमानदारी के साथ में आप सेशन को अटेंड कर रहे हैं, ठीक है। बार बार मैं यही कहती हूँ कि तीन स्टेजेस का जो हमने ये सेशन रखा है उसका लाभ आप तब ज़्यादा से ज़्यादा उठा पाओगे जब आप ईमानदारी के साथ में ये लाइव क्लास देखते हो। उसके पहले जो टाइम टेबल डला है उससे पहले उस टॉपिक को पढ़ते हो, है ना। और उसके बाद में जब ये Telegram पर मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करती हूँ तो एक बार आप सेल्फ या तो नोट्स बना लो या पीडीएफ का प्रिंट आउट निकाल लो। अब हमारे लिए स्टूडेंट है तो पाँच रुपया भी बड़ा महंगा रहता है, है ना। तो अगर अपने पाँच रुपए बचाना चाहते हो और उसकी जगह चाय पीना चाहते हो, कुछ और नहीं है ना, ध्यान रखना, तो उसको आप क्या करो, अपने हाथ से पेन कॉपी लेकर बैठो और साथ साथ लिखते चलो, ठीक है। एक घंटे में ती, तीस प्रश्न हम यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है लखन जी, आ रही है आवाज? स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ruchidharman pathshala के एप्लीकेशन पर हमने आपके लिए बहुत सारे कोर्सेज यहाँ पर रखे हुए हैं और इन कोर्सेज में बहुत जल्दी अब प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज आ रही है और प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज का लेवल, उसका डिस्क्रिप्शन, ये सारी चीजें उसी लेवल का रहेगा जिस लेवल की यहाँ पर आपको ये जो सीरीज है फ्री ऑफ कॉस्ट वो मिल रही है। याद रखना, हमने उसी चीज को ध्यान में रखा है, तो इसके लिए ये सारी जानकारी आपको कि हमारे Telegram चैनल पे कौन-कौन सी चीजें आ रही हैं उससे मिल जाएगी, लेकिन उसके लिए आपको डाउनलोड करना होगा एप्लीकेशन से ruchidharman pathshala का।
आ, ये सारा एप्लीकेशन प्ले स्टोर से, सॉरी, ठीक है। इसमें आपके पुराने कोर्स तो अवेलेबल है ही, पेपर नंबर फाइव और पेपर नंबर सिक्स के टेस्ट सीरीज आपके लिए, पेपर फाइव, पेपर सिक्स, पेपर, अ, के पीडीएफ नोट्स, टॉपर्स के हैंड रिटन नोट्स, ये सारी चीजें अवेलेबल हैं। जितने टॉपर्स आपको ruchidharmanpathshala में दिख रहे हैं उन सभी के नोट्स यहाँ पर अवेलेबल हैं और भी बहुत सारे लोग के अवेलेबल हैं। न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंगली अभी नोट्स आपको मार्च तक अवेलेबल हो जाएंगे। इन सारी चीज की इंफॉर्मेशन आपको कहाँ से मिलेगी, तो आप अभी ज्वाइन करें ruchidharmanpathshala के Instagram को और Telegram को, क्योंकि आपको अगर जो ये सीरीज चल रही है उसकी भी अगर पीडीएफ चाहिए तो ये पीडीएफ आपको Telegram से अवेलेबल हो जाएगी। दूसरी महत्वपूर्ण बात कि अगर आप देख रहे होंगे तो MPPSC मेंस के लिए अभी आपकी महा, महासंग्राम रिवीजन सीरीज चल रही है, जो हमारी तीन फरवरी से तीन मार्च तक की स्टार्ट हो चुकी है। उसमें आपको पार्ट वाइज टेस्ट के साथ साथ एफएलटीज प्रोवाइड की गई हैं। और हमारा कोई भी प्रोग्राम हो, चाहे वो, अ, वन डे एग्जाम का हो, चाहे वो प्रीलिम्स एग्जाम का हो, चाहे मेंस एग्जामिनेशन का हो, हमने अपनी, अ, गुणवत्ता के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है। हमारी कोशिश यही रही है कि हम उस प्रश्न के लेवल को टच करें जो आपके एग्जाम में आने वाला है। मैं यहाँ पर आपको बिल्कुल ये नहीं बोलूँगी कि मेरे को सब, मैं ज्ञाता हूँ या मुझे सब चीज़ पता, पता है। मैं बार-बार यही बोल रही हूँ कि जैसे आप सीखते हैं वैसे मैं डेली कुछ नई चीज़ सीखती हूँ, एनालाइज कर रही हूँ और आपकी हेल्प करने की एक कोशिश बस करी है। तो जिसे लगता है इस कोशिश में आपको, आ, मतलब सफलता मिल सकती है तो आप उसको बिल्कुल ज्वाइन करिए, ठीक है। ये मेंस के लिए है। सेम यही चीज दो हज़ार चौबीस के बदले सिलेबस के अनुसार पेपर नंबर फाइव का कोर्स, पेपर नंबर सिक्स का कोर्स, पेपर नंबर फाइव प्लस सिक्स का course, news test series, answer writing classes, notes, ये सारी चीज आपको Telegram चैनल के साथ साथ, अ, Instagram में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि क्या-क्या अपकमिंग प्रोग्राम आ रहे हैं दो हज़ार चौबीस के बच्चों के लिए बदले सिलेबस में। क्योंकि आपको मैं एक बार और बता दूं बेटा, जब भी सिलेबस बदला था, एक बार मुझे याद है दो हज़ार चौदह, अ, का जब हमारा सिलेबस बदला था तब हमको बयालीस दिन मिले थे तैयारी करने के, और बयालीस दिन में से दो दिन तो सिलेबस का प्रिंट आउट लाने में चले गए थे, तो अड़तीस से उनतीस दिन हमको टोटल पढ़ने के लिए मिले थे मेंस और प्रीलिम्स के बीच में, और हमने उसमें भी अपने एग्जाम को दिया है और उस एग्जाम में भी बच्चे डिप्टी कलेक्टर डीएसपी बने हैं, है ना। तो बना जा सकता है, बस आपकी जो तैयारी है सही डायरेक्शन में होनी चाहिए। और सबसे बड़ा उसका हर्डल है, मोस्ट रिजेक्शन पॉइंट जो होता है वो प्रीलिम्स होता है। मैं प्रीलिम्स एग्जाम को कहती हूँ कि प्रीलिम्स एग्जाम वास्तव में सिलेक्शन का एग्जाम नहीं है, ये रिजेक्शन का एग्जाम है। आपको पता है मेरा एसएसबी बोर्ड भोपाल में था, मैं एसएसबी जब एज एन लेफ्टिनेंट दे रही थी तब मेरा फर्स्ट राउंड था और भोपाल में श्यामला हिल्स में जनरल कॉन्डल हैं, उनके यहाँ से मैंने ट्रेनिंग ली थी। तो वो मुझे एक चीज बोलते थे कि बेटा जो स्क्रीनिंग है ना, याद रखना रुचि, वो तुम्हारे सिलेक्शन के लिए नहीं है, स्क्रीनिंग तुमको आउट करने के लिए की जाती है। तो वो चीज मैंने मेरे दिमाग में बैठा ली थी। सेम वैसे ही प्रीलिम्स एग्जाम जो है ना, वो जो कचरा है उसको आउट करने के लिए लिया जाता है। वास्तव में ये उनका मेंटेलिटी बता रही हूं मैं, है ना, जबकि ऐसा नहीं है। एक एक दो दो नंबर से हमारा प्रीलिम्स निकलता है, वो भी सिली मिस्टेक्स के कारण रहता है, है ना। तो ये most of the rejection round होता है और आपको रिजेक्ट नहीं होना है। अगर आप प्रीलिम्स क्वालिफाई कर लेते हो ना तो मेंस में कंपटीशन कम होता है, यकीन मानो, ट्रस्ट मी, मेंस में कंपटीशन कम होता है एज कंपेयर टू प्रीलिम्स, है ना। एक बस थोड़ी सी झपकी लगी और गोला गलत भर गया, आप बाहर। बात समझ रहे हो? तो ये प्रीलिम्स अगर हर्डल आप पार करते हो तो देखना प्रीलिम्स जिस दिन क्वालिफाई होता है आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है ना बेटा, वो पचास गुना बढ़ जाता है, पचास गुना। और मेंस की तैयारी आप कम समय में भी कर लेते हो, आपका माइंड इतना तेजी के साथ चीजों को रिकॉल करता है और आपका डेटा अपडेट करता है, बहुत एनर्जी आ जाती है, ट्रस्ट मी। तो एनी how prelims qualify करना है मतलब करना है, जहां से जो सही फैक्ट मिलते हैं वो लगाओ। मैं कोशिश कर रही हूँ आपकी हेल्प करने की, हम हिंदी के टीचर हैं लेकिन तो भी आपके लिए मैंने प्रीलिम्स में आपकी ही डिमांड पर ये सीरीज लाई है, तो इसका ज्यादा से ज्यादा लाभ लीजिए। मक्कारी बार बार बोलती हूँ, रोज बोलूंगी, मत करो, क्योंकि अगर कोई चीज का बेड़ा उठाया है तो याद रखना मेरा बस नहीं चलता, अदरवाइज मैं तो एक स्टिक लेकर, अब सरकार ने कानून ला दिया और यूट्यूब बड़ा ओपन प्लेटफॉर्म है, ये बो, बात बोलना नहीं चाहिए लेकिन मैं बोलती हूँ, मुझे तो वही बचपन की शिक्षा पद्धति अच्छी लगती है क्योंकि हम उज्जड़ बच्चों में से रहे। हमारे सरस्वती शिशु मंदिर के आचार्य जी हमको जब पढ़ाते थे ना तो वो स्टिक लेकर, और वो जो बेशरम की जो लकड़ी आती है ना उससे पढ़ाते थे, और हमने बहुत खाई है वो। तो वो एक बात बोलते थे कि छड़ी पड़े घम घम और विद्याएं झमझम। तो YouTube में तो ये पॉसिबल नहीं हो सकता, नहीं तो ऐसा तो मेरा सपना है कि कोई एक ऐसा बैच बनाओ जिसमें केवल एक फॉर्म भरवाओ और बोलो कि भैया तुमको हमारे अकॉर्डिंगली पढ़ना है और हमारे अकॉर्डिंगली रहना है, उठना है, खाना है, पीना है और मोबाइल भी हमारे अकॉर्डिंगली चलाना है, और नहीं करा तो फिर स्टिक से पिटेगी बीमार। वही पद्धति तो मेरे को सबसे अच्छी लगती है और वो होना चाहिए, और उसमें मुझे लगता है सिलेक्शन होगा। ठीक है, तो ये सारी चीजों की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ से मिल जाएगी। स्टार्ट करते हैं हमारा day four. Ma'am fifth attempt हो गया, प्रीलिम्स नहीं हो रहा, बहुत डीमोटिवेट हो गई हूँ मैम, आपको देखकर फिर से मोटिवेशन आ जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं प्री का डर है अभी भी। आपको मैं एक उदाहरण दूं।
आ, आप अगर जानते होंगे मयंक सर को, उनका प्रीलिम्स सात आठ बार नहीं हुआ था, आपने पांच बार लिखा है बेटा, आठ बार नहीं हुआ था, आठवीं बार में उनका सिलेक्शन हुआ था और फाइनल उनकी जो नंबरिंग थी, क्योंकि मैं उनको बहुत अच्छे से जानती हूँ, मैंने उनके साथ पढ़ाया भी है, आ, मेरे कलीग्स रहे हैं वो, हम जहाँ साथ में पढ़ाया करते थे, तो उनका आठ बार में प्रीलिम्स नहीं निकला था, है ना। और आठवीं बार जब निकला तो उनने डायरेक्ट जो पोस्ट ली वो डीसी की ली, नंबर जो है, लेकिन चूंकि डीसी के नंबर के बराबर पोस्ट थी, लेकिन चूंकि उनका आ, मतलब प्यार था वर्दी के लिए, तो उन्होंने डीएसपी पहले ऑप्ट किया था, जबकि नंबर थे डिप्टी कलेक्टर के बराबर। मैं आपको बस यही बोलती हूँ, पांच बार नहीं बेटा पूजा, छह बार सात बार जितना भी बार लग जाए, लेकिन अल्टीमेटली याद रखना, अगर प्रीलिम्स क्वालिफाई नहीं हो रहा है, जिस दिन भी क्वालिफाई होगा उस दिन आपकी पोस्ट लास्ट की नहीं होना चाहिए, डायरेक्ट उठानी है डीसी। नहीं हो रहा है मत होने दो, मत होने दो, सब जर्नी बराबर हो जाएगी। पहली बार सिलेक्शन हुआ, तहसीलदार बने, दस से बीस साल भी नहीं, जब रिटायरमेंट में पहुंचोगे तब जाते जाते डिप्टी कलेक्टर की पोस्ट मिलेगी, प्रमोशन होगा। तो अभी यही समझो कि मेरा सिलेक्शन नायब तहसीलदार में हुआ होगा और पांच छह प्रीलिम्स के बाद में आप डीसी बन जाओगे। गॉट इट पूजा? बिल्कुल डिमोटिवेट मत होना। हालांकि ये कहना जितना आसान है ना कि डिमोटिवेट नहीं होना, जिसके ऊपर बीत रही है वो समझेगा, लेकिन मैं समझ सकती हूँ, ट्रस्ट में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है बेटा। यूनिट एक के नोट्स मिल जाएंगे क्या मैम जी? कोशिश करूंगी, हम अभी बना रहे हैं। एमपीजीके की बुक अभी आज ही देख रही थी मैं, परीक्षा धाम एमपीजीके में चतुर्थ एडिशन जो उसका आ चुका है, कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है ये, ठीक लगती है मुझे परीक्षा धाम की बुक, तो ले सकते हो, कवर हो जाएगा, ठीक है। मैम हिस्ट्री के ज्यादा क्वेश्चन एंशिएंट, मॉडर्न या मिडाइवल, किसका वेटेज? देखो इस बार सत्यम जो है एंशिएंट को उन्होंने भर भर के दिया है, और बार बार मैं बोल रही हूँ हमारे यहाँ पर अभी भी जो सिलेबस है उसको एक बार नजर मारो, वो कहीं ना कहीं वेदों की ओर लौटो का जो नारा है उससे बहुत ज्यादा प्रेरित हमारा सिलेबस बना है। तो इस बार मुझे लगता है एंशिएंट का वेटेज दिखेगा। हम हमेशा तैयारी करते थे हिस्ट्री में तो हम काय का वेटेज देखते थे, सबसे ज्यादा मॉडर्न के प्रश्न आते थे, फिर मिडाइवल और फिर एंशिएंट में जाते थे। इस बार आप ये कर सकते हो, मैं इसका स्ट्रेटजी वीडियो बना दूंगी कि आप मॉडर्न के साथ में एंशिएंट को पढ़ो, मिडाइवल थोड़ा सा कम हो सकता है लेकिन हिस्ट्री का वेटेज बढ़ा है। और ये जो एंशिएंट पढ़ोगे वो मध्य प्रदेश के संदर्भ में पढ़ना। गॉट इट? चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। मेरा भी नहीं हुआ चार बार, फिर मैं लगा हुआ हूं। बिल्कुल मुरली जी लगे रहो, नेवर गिव अप। और एकमात्र परम सत्य मत कर, मान लो पीएससी को, हमने एक्चुअली पीएससी को इधर बैठा के रख लिया है, ये मैंने भी किया है। पीएससी के अलावा कुछ अच्छा नहीं लगता है, हमने अपनी लाइफ को बस ना सीमित कर लिया, ये MPPSC का दायरा है, उससे बाहर हम निकल ही नहीं रहे, देखता ही नहीं हमको कुछ, नींद ही नहीं आती उसके बिना। और एकमात्र यही परम सत्य मान लिया कि जिस दिन हम डिप्टी कलेक्टर बनेंगे, डीएसपी बनेंगे, उसी दिन हम गंगा नहाएंगे। गलत है बेटा, है ना। एक दो बार देखो। सबसे पहले तो मैं नहीं जानती आपको कि आपका क्या कैलिबर है, क्योंकि हम ऑनलाइन है, ऑफलाइन बच्चे रहते तो मैं देखती भी। मैं आपको ये बोल रही हूँ कि सबसे पहले अपने आप को देखो, झांको कि क्या मैं इसके अकॉर्डिंगली हूँ, क्या मेरे अंदर इतना धैर्य है कि मैं ये कर सकता हूँ। कल भी मैंने आपको बात बोली थी कि इंटेलिजेंसी से ज़्यादा जो दो चीज़ें ज़रूरी हैं पीएससी मांगता है, कंसिस्टेंसी और डिसिप्लिन, अनुशासन और निरंतरता। अगर आपके अंदर ये है तो अगर एक नॉर्मल स्टूडेंट भी हो आप, देर सवेर सही आप पीएससी में सेलेक्ट होंगे और डिप्टी कलेक्टर बन सकते हैं। डजेंट मैटर कि आपका कितने बार में सिलेक्शन होता है, बस इतना ही बोलूंगी। और अगर एकदम से ऐसा लग रहा है कि इसके कारण आपकी लाइफ स्पॉइल हो रही है, फैमिली के साथ टर्म्स स्पॉइल हो रहे हैं, या आपके पारिवारिक माहौल में बहुत ज़्यादा चीज़ें समझ नहीं आ रही है, तो थोड़ा सा ब्रेक भी ले लो और इस बारे में हम और बात करेंगे, ठीक है। आप पर्सनल नंबर है, आप मुझसे पूछ सकते हो, बिल्कुल गाइडेंस ले सकते हो, बिल्कुल गाइडेंस ले सकते हो। खासकर जो लड़कियां हैं, आपको पता होगा मैं क्लास में भी लड़कियों को यही बोलती हूँ, क्योंकि मेरे को पता है लड़कियों के साथ एक चीज बस एक्स्ट्रा रहती है, बेचारे लड़के को भी मार पिटते रहती है कि इतना बड़ा हो गया, 25 साल का हो गया, माँ बाप की कमाई खा रहा है, अपने पैर पे खड़े हो, लड़की आए, मतलब किस भरोसे पे कोई लड़की तुमको ब्याहेगी, है ना, कोई क्यों तुम्हारे साथ कोई लड़की शादी करेगी, तुम मंथली इनकम कितनी है, उनके ऊपर भी प्रेशर रहता है, I agree. लेकिन लड़कियों के साथ एक एज फैक्टर जो रहता है वो लड़कों से ज्यादा प्रेशराइज कर देता है, है ना, कि इस एज में शादी हो जानी चाहिए, ये हो जानी चाहिए, तो ये प्रेशर रहता है, ठीक है। तो ये बहुत सारी चीजें हैं, पर्सनल नंबर है, अगर ऐसा लग रहा है कि बहुत ज्यादा परेशान हो पूछ सकते हो बेटा, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, ठीक है। चलिए परीक्षा धाम मध्य प्रदेश के लिए ले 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 लो हेमलता जी, कोई दिक्कत नहीं है। पूजा जी आपसे बात हो सकती है, जी हाँ बिल्कुल बात हो सकती है, स्क्रीन पे मेरे नंबर है, आप पर्सनल मुझसे बात कर लेना, आप मुझे कुछ परेशान से लग रहे हो, ठीक है। पूजा आप मेरे से पर्सनल बात कर लेना बेटा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके मिली जी 100%, ठीक है। देखो माँ बाप नहीं बोलते, बगल वाले बोलते हैं, तो मैं बोलती हूँ बगल वाले पड़ोसी रिश्तेदार होते ही हैं ये बोलने के लिए। यकीन मानो अगर तुम्हारा पड़ोसी तुम्हारा रिश्तेदार ये नहीं बोलेगा कि बन गई कलेक्टर साहिबा, तो तुम बन भी नहीं पाओगे। इनको पॉजिटिव लो, ये होना बड़े जरूरी है अपने आसपास में ताने मारने वाले, क्योंकि जिस दिन ये ताने मारते हैं ना, अंदर एक चिंगारी कट करके चुभती है, लगती है, आग लगती है कि यार अब तो बताऊंगा मैं। माँ बाप तो सपोर्ट करते ही हैं बेटा, तो इन पड़ोसियों को इग्नोर करो, एक कान से सुनो दूसरे कान को निकाल दो, और इस बात का वेट करो कि जिसने बोला था जिस दिन डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बनोगे उस दिन बस यही बोलेगा मेरे को तो पता था, मैं तो भैया इसके शुरू से जर्नी में साथ दे रहा हूँ। ये मैंने बदलते देखा है लोगों को, ट्रस्ट मी। तो उनको इतना दिमाग पे मत चढ़ाओ, इग्नोर आए नमः। चलिए आगे बढ़ते हैं। मिल भी सकते हो नीलम जी आप मुझसे, मैं इंदौर में भंवरकुआं में अवेलेबल हूँ, नंबर दिया है, ठीक है, आप मुझसे पर्सनल कांटेक्ट कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज के सेशन के टॉपिक है डे फोर के हमारे बेटा क्या, स्वतंत्रता संघर्ष एवं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, स्वतंत्रता के पश्चात भारत का एकीकरण और पुनर्गठन। हिस्ट्री का टॉपिक है बेटा। स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही अच्छे से कोट्स के साथ में जो है। आपसे पता नहीं हमारे कोटेशन कैसे मिल जाते हो, टाइप कर देती हूँ। ये जो आप रोज रोते रहते हो ना, वो ही यहाँ पर आ जाता है। देखो तो क्या रो रहे थे। सब कुछ खोने से ज्यादा बुरा उस उम्मीद को खो देना है जिसके भरोसे हम फिर से सब कुछ पा सकते हैं। डजेंट मैटर कि आपके पास से सब कुछ चला गया है, सब कुछ है ना, लेकिन आपका मोटिवेशन, आपकी सोच, आपका दिमाग और आपका शरीर आपके साथ है। तो याद रखना, आप जब जीरो से उठ सकते हो ना बेटा, तो आप दोबारा उससे ऊपर जा सकते हो। इसीलिए अपना जो है ना दिमाग जो है, अपना मन जो है, अपना मस्तिष्क जो है, उसको मत खोने देना। कोई भी चीज चले जाए, ठीक है, पैसा आज है कल नहीं है, ठीक है, आप कितना भी कमा सकते हो, लेकिन अगर आपके मन में एक उम्मीद है ना, उस उम्मीद को मत जाने देना। उम्मीद है कि पांच बार नहीं छह बार में डिप्टी कलेक्टर बन सकता हूं, हंड्रेड परसेंट बनोगे, भले ही अभी खाने को पैसा नहीं है, चल जाएगा, गॉट it, लेकिन उम्मीद होनी चाहिए, ठीक है। स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर के कुछ टॉपिक्स के साथ में सेशन को, कुछ ज्ञान ले लेते हैं यहां से भी, ठीक है। 2024 में मध्य प्रदेश की कुछ हस्तियां हैं बेटा जिनको पद्मश्री मिला है। तो किन किन हस्तियों को पद्मश्री मिला है उनको देखो। पद्मश्री जो होता है वो किसके द्वारा दिया जाता है? गृह मंत्रालय के द्वारा दिया जाने वाला ये अवार्ड है, ठीक है। यहाँ पर इस सम्मान में 132 हस्तियों के नाम है, जिसमें से पांच को पद्म विभूषण जो पद्म पुरस्कार में सबसे बड़ा होता है, सत्रह को पद्म भूषण सेकंड नंबर का, और 110 को पद्मश्री देने का ऐलान किया गया है, जिसमें से पद्मश्री 2024 में मध्य प्रदेश के एक, दो, तीन, चार लोग यहाँ पर शामिल हैं। कौन-कौन है देखिए, पहला नाम जिनके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं सत्येंद्र सिंह लोहिया, ये दिव्यांग हैं, ठीक है। सत्येंद्र सिंह लोहिया दिव्यांग खिलाड़ी हैं, भिंड से इनको यहाँ पर ये अवार्ड मिलेगा। ये स्विमिंग रिले खेल से संबंधित है, बात समझ में आई, ठीक है। दूसरा है Om Prakash, Satyendra Singh Lohiya very most IMP, शायद इनका नाम दिख जाए, दिव्यांग है, भिंड जिले से इनका संबंध है। दूसरा ओम प्रकाश शर्मा, कला के क्षेत्र से उज्जैन से, ठीक है। तो ओम प्रकाश देखो पंडित है ना शर्मा जी, तो ये कहाँ मिलेंगे अपने महाकाल उज्जैन में, ठीक है, पूरे पंडित इधर ही है, ट्रिक है, यथार्थता से कोई संबंध नहीं है, ठीक है। कला से संबंधित है और ये किससे, माच लोक रंगमंच का चेहरा माना जाता है इन्हें। और आपको पता है माच जो है, ठीक है, मध्य प्रदेश का यहाँ पर क्या है, एक आ, बोलना चाहिए नाट्य है और मालवी भाषा में इन्होंने कई नाटक लिखे हैं। ठीक है, दूसरा है कालू राम बामनिया, देवास से रिलेटेड है कालू जी हमारे, भक्ति गायन, ठीक है, माता के गायन, निर्गुण भक्ति गायन में यहाँ पर ये पारंगत है। अगला चौथा नाम है भगवती लाल राजपुरोहित, साहित्य व शिक्षा धार से संबंधित है ये, ठीक है, और मालवी संस्कृति और साहित्य पर ये पुस्तकें व नाटकों को लिखते हैं। तो चार लोग हैं, सत्येंद्र सिंह लोहिया दिव्यांग खिलाड़ी भिंड से, ओम प्रकाश शर्मा कला के क्षेत्र में उज्जैन से, कालूराम देवास से, ठीक है, और भगवती लाल राजपुरोहित धार निवासी हैं। तो ये करंट अफेयर का आज का हमारा फैक्ट रहा, ठीक है। ओके जी मैम, आप किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती हैं? जबलपुर से हूं भर भैया जी मैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप मुझे कब कॉल कर सकते हैं? आप 11 से 5 के बीच में, सॉरी 12 से 5 के बीच में कॉल कर सकते हैं, और अगर कॉल रिसीव नहीं होता है तो एक मैसेज पिंग कर सकते हैं, मैं आपको कॉल बैक कर लूंगी, ठीक है। चलिए आज के क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाएं, रेडी हो? ऑलरेडी धुआंधार तरीके से आपके स्क्रीन पर डे फोर का क्वेश्चन ये रहा। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना किसने की? Who founded Poona Sarvajanik Sabha? Option number A Dadabhai Naoroji, option number B Gopal Krishna Gokhale, option number C Lokmanya Tilak, option number D Ganesh Vasudev Joshi. बताएं जल्दी जल्दी। Very good, very good Mili ji, very good Ritu ji, very good Roshni ji, very good Sapna ji, very good again Roshni Siwari ji. पूरे लड़कियों का ही आंसर आ रहा है, पगलो लड़के आंसर तो दो गधे। हेमलता जी, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। पूजा जी, रजित दी, ख्याति जी, मयंक जी, आया एक लड़के का मैसेज, मयंक तिवारी जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना बिल्कुल सही, डी ऑप्शन है इसका, गणेश वासुदेव जोशी ने करी, ठीक है, गणेश वासुदेव जोशी जी ने इसकी स्थापना करी। अंशुल पवार जी, इसका निर्माण बहुत ध्यान से देखना, फिर से देखो तो अगर आप देखो तो पूना सार्वजनिक सभा जैसे ही हम देखते हैं इसमें आधे से ज्यादा लगाने वाले हैं गोपाल कृष्ण गोखले, क्योंकि ऑप्शन में गोपाल कृष्ण गोखले को देखते से ही वो पूना सार्वजनिक सभा में अपना टिक हो जाएगा। और आधे से ज्यादा नहीं, मेरे को लगता है मैक्सिमम लोगों ने यहाँ पर ये आंसर दिया, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले का। लेकिन याद रखना इसका सही आंसर है गणेश वासुदेव जोशी जी। आधे से ज्यादा लोग गए और एमपीपीएससी ऐसा करता है, पहला ऑप्शन देखा, अरे मैं तो सही करके आया था, फिर आंसर किया, अरे गलत, फिर संशोधित और नंबर कम। तो ये उस प्रकार के प्रश्नों में है, आया हुआ प्रश्नों में से। इसका जो निर्माण है यहाँ पर अठारह में H S C Chiplunkar, Ganesh Vasudev Joshi, Mahadev Govind Ranade इनके द्वारा किया गया था सम्मिलित रूप से। बात समझ में आई? ठीक है, मुझे पता है आप जो गलती करने वाले हो ना, मैं भी पीएससी देती हूँ, मैंने पीएससी दिया है, पीएससी के पेपर देखती हूँ और बच्चों के पेपर यहाँ पर मैं देखती हूँ सबसे ज्यादा। मेरे को अच्छा नहीं लगता कि मैं, मेरा ग्रुप सर्कल बहुत वो है, मेरा ग्रुप सर्कल जो है ना वो बच्चों वाला है। तो जब हम फैक्ट सॉल्व करते हैं, एस्पिरेंट के साथ में रहते हैं, तो वो ऐसे ही प्रश्न गलत करते हैं। और मुझसे भी अगर ये प्रश्न होता तो ऐसा गलत होता, और आपसे भी हुआ। ठीक है, चलिए वेरी गुड वेरी गुड। ठीक है, इसलिए मैंने आंसर नहीं दिया मैम। वाह रे वाह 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 वाह। ठीक है, सबने मैसेज करके डिलीट कर दिया, कितने चतुरे हो, बिल्कुल ऑफलाइन क्लास जैसे हरकतें कर रहे हो। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अग्रदूत था जिसने अपने पहले सत्र की शुरुआत महाराष्ट्र से ही की थी। ये एक संगठन था जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अग्रदूत के रूप में कार्य करता था। ठीक है, जिसकी स्थापना किसने करी थी बेटा? गणेश वासुदेव जोशी। प्लीज याद रखना, गलत होने वाले प्रश्नों में से है। अठारह सौ सड़सठ में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, चलिए वेरी गुड, मजा आ रही है ना लोगों को, कितनी मजा आ रही है, सच में भी डिलीट कर दिया आंसर दे दे के, वाह वाह। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। बंबई त्रिमूर्ति के नाम से किसे जाना जाता है? Known as Bombay Trimurti. Option number A Tilak Gokhale Naoroji, option number G B Mehta Tilak Tyabji, option number C Naoroji Telang Tyabji, option number D Mehta Tailap Tyabji. याद रखना मेहता तैलंग है यहाँ और यहाँ मेहता तिलक है, और आप गलत नहीं होना चाहिए, जल्दी आंसर दो। बंबई त्रिमूर्ति इजी प्रश्न है, प्लीज गलत मत करना, जल्दी के चक्कर में पिटोगे नहीं तो। देखना दो ऑप्शन बहुत कंफ्यूजिंग है। इसका सही आंसर है option number D Mehta Telang Tyabji. बोला था तिलक लगाओगे प्रणव सोनी जी, क्योंकि मैंने और उसको हाईलाइट भी किया था, मेहता तिलक तैयब जी की मेहता तैलंग तैयब जी। चारों ऑप्शन कंफ्यूजिंग है, लेकिन ये दो ज्यादा कंफ्यूजिंग थे और उसी में आपने अपनी भैंस को घुसा दिया पानी में। ठीक है, गड़बड़ हुआ। तो मेहता तैलंग तैयब जी है बंबई त्रिमूर्ति के नाम से जिसे जाना जाता है। प्लीज ऑप्शन को केयरफुली पढ़ना है, और यही गलती एग्जाम में होने वाली है। ये दोनों प्रश्न ऐसा नहीं है कि आपको नहीं बन रहे थे, बन रहे थे, लेकिन जल्दी के चक्कर में या कंफ्यूजन के चक्कर में गए, और ऐसा ही पीएससी में होता है, यही होता है। ठीक है, ये पढ़ने की कमी के कारण नहीं होता, ये ऑप्शन सही से ना पढ़ने की कमी के कारण होता है। गॉट it? तो इसका सही आंसर है option number D Mehta Telang और तैयब जी। ये बंबई के युवा राष्ट्रवादी फिरोज शाह मेहता, इनका पूरा नाम, तैलंग का केटी तैलंग और बदरुद्दीन तैयब जी की प्रसिद्ध मंडली ने 31 जनवरी 1885 को बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना करी थी, ठीक है, इसीलिए इन्हें बंबई त्रिमूर्ति के नाम से जाना जाता है। और तिलक को, अब देखो ये सारे लोग जो है ना, तीनों को बेताज बादशाह कहा जाता है, लेकिन देखना बड़े ध्यान से, जल्दी देखो, बेताज बादशाह तीनों को कहा जाता है, लेकिन कैसा कैसा। तिलक को कहा जाता है भारत का बेताज बादशाह, point to be noted, Tilak Bharat का बेताज बादशाह, ठीक है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी, बनर्जी है तो बनर्जी कहाँ रहेंगे? बंगाल में, तो बंगाल का बेताज बादशाह। और फिरोज शाह मेहता, मेहता है तो कहाँ रहेंगे? मेहता साहब, तारक मेहता वाले बंबई में रहते हैं, ठीक है। तो फिरोज शाह मेहता को कहा जाता है बंबई का बेताज बादशाह। Please point to be noted, गलत मत करना, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है। भारत का बेताज बादशाह तिलक, सुरेंद्रनाथ बनर्जी बम्बा, बंबई का, सॉरी बंगाल का बेताज बादशाह, और फिरोज शाह मेहता बंबई का बेताज बादशाह, तीनों हैं, ठीक है, त्रिमूर्ति में बेताज बादशाह। क्वेश्चन अच्छे न्यू है मैम जी, आपके सीरीज के लेवल भी शानदार है, thank you ji Anshul Pawar ji, मैंने यही बोला है, चाहे वो मेंस की टेस्ट सीरीज हो, चाहे वो प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज हो, कोई भी टेस्ट सीरीज हो, हमने कोशिश करी है, बार बार बोल रही हूँ, कोई बहुत ज्यादा बढ़ाई नहीं करूंगी और उस लायक भी नहीं हूँ, लेकिन कोशिश मेरी हमेशा यही रहती है कि एनालिसिस के साथ में पीएससी के लेवल को टच करें हम, क्योंकि पीएससी के ही मास्टर हैं, ठीक है, और वनडे में एसआई वगैरह के हैं, लेकिन जो काम अभी हम कर नहीं पाएंगे इसलिए अभी वो चीज़ मैंने लाई नहीं है। जिस दिन धीरे धीरे मुझसे चीज़ें संभलने लगेंगी, मैं चीज़ों को मैनेज करने लगूंगी, मैं धीरे धीरे मैं मेरे जो और भी सब्जेक्ट है उसमें मैं आ जाऊंगी। इसलिए मैंने अभी केवल पेपर फाइव, पेपर सिक्स पे फोकस किया है। धीरे से हम वहां पर संभल जाएं, हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। और आपकी ही रिक्वेस्ट पर मैं प्रीलिम्स में आई हूँ, तो मुझे आपका ही सपोर्ट चाहिए बेटा, इसके अलावा नहीं चाहिए सपोर्ट। और जब आप इतना अच्छा सपोर्ट कर रहे हो, कॉन्करेंट आप लगभग डेली जो है साठ लोग जो है, पचास से साठ लोग डेली यहाँ पर सीरीज लगा रहे हैं, लाइव की बात कर रही हूँ मैं, तो ये मेरे लिए बहुत, मतलब बोलना चाहिए आपके लिए तो बहुत छोटा आंकड़ा होगा कि क्या है यार ruchidharmanpathshala में केवल पचास लोग ही लाइव आते हैं, मेरे लिए बहुत बड़ा आंकड़ा है। बार बार मैं यही बोलती हूँ, अगर मेरे पास सौ बच्चे हैं, सौ में से सौ सेलेक्ट हैं तो मेरा रिजल्ट है हंड्रेड परसेंट। अगर मेरे पास एक हजार बच्चे हैं और एक हजार बच्चों में से सौ बच्चों का मैं सिलेक्शन कर रही हूँ तो मैं इसको बहुत बड़ी बात नहीं मानती, ठीक है। कम हो लेकिन बम हो, और मैं इस कॉन्सेप्ट पे काम करती हूँ और ये आपको इसमें शायद दिख रहा होगा, कोशिश है मेरी। अब आपको पसंद आए तो वो अच्छी बात है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न के लिए तैयार हैं, जल्दी आगे बढ़ें।
सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी का उद्देश्य था, what was the objective of servant of India society? Option number A, हिंदुओं के उदार मानवीय तत्वों को बढ़ावा देना। ऑप्शन नंबर बी, अंग्रेजों के विरुद्ध राष्ट्रीय भावना जागृत करना। ऑप्शन नंबर सी, पिछड़े वर्गों का उत्थान करना। और ऑप्शन नंबर डी, देश की सेवा के लिए समर्पित कार्यकर्ता तैयार करना। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी का उद्देश्य क्या था? <laughs> निर्मला जी ठीक है, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। आप इतना कमेंट ही करते हो तो बोलना पड़ता है। वेरी वेरी गुड, नहीं पता कोई दिक्कत नहीं है, आंसर देख लेते हैं। देश की सेवा के लिए समर्पित कार्यकर्ता तैयार करना, इसको कार्यकर्ता कर लें, समर्पित कार्यकर्ता तैयार करना। सर्वेंट ऑफ इंडिया जो आपने बोला था, इसकी स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले जी ने की थी और इसके द्वारा ज्ञान प्रकाश, Hitavada, the servant of India समाचार पत्र का प्रबंधन किया गया था या प्रकाशन किया गया था। ठीक है, तो ये देश के लिए समर्पित कार्यकर्ता जो था वो तैयार करता था, इसके नाम में ही छुपा हुआ था, तो आपको इतना मेहनत करना नहीं था। नमस्कार प्रदीप जी, नमस्कार। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में कौन उग्रवादी, उग्र राष्ट्रवादी नेता नहीं था? प्लीज बहुत अच्छे से पढ़े, नहीं था। Who among the following was not an extremist nationalist leader? Option number A Bipin Chandra Pal, option number B Bal Gangadhar Tilak, option number C Lala Lajpat Rai और option number D Gopal Krishna Gokhale. जल्दी बताएं। गांधी जी के political teacher, very good Anshul ji, Gopal Krishna Gokhale. Mili ji बिल्कुल सही, पूजा जी बिल्कुल सही, राजेश जी वेरी गुड। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन उग्र राष्ट्रवादी नेता नहीं थे? Very very good Gopal Krishna Gokhale ji. आप सभी जानते हैं कि भारत में दो प्रकार के जो कांग्रेस के जो नेता थे वो बटे हुए थे, एक उग्रवादी और एक उदारवादी। ठीक है, उग्रवादी मतलब हमारे जैसे लोग, युवा लोग, ठीक है, जो जोशीले होते थे, बिल्कुल बोलते थे बिल्कुल कि मतलब कर मत दो, और बिल्कुल आनन फानन में काम करते थे, जिसके अंतर्गत आप लाल बाल और पाल को, ठीक है, जानते हैं और अरविंद घोष को जानते हैं। तो लाल बाल पाल अरविंद घोष जो बिल्कुल एक्टिव मोड में ही रहते थे या बोल देते थे, इनका कार्य का तरीका जो होता था वो बड़ा एग्रेसिव होता था, राइट। और दूसरे उदारवादी, ये थोड़े शांत प्रवृत्ति के होते थे, बूढ़े लोग जिसको आप बोल सकते हो वो होते थे, जो ज्यादा बोलना चाहिए एग्रेसिव मोड में काम करने के पक्षधर नहीं थे, बल्कि शांति के साथ काम करने के पक्षधर थे, जिसमें जैसे दादा भाई नौरोजी हो गए आपके, गोपाल कृष्ण गोखले जी हो गए आपके, या फिर सुरेंद्रनाथ बनर्जी हो गए, ये सारे जो लोग होते थे जो थोड़े एज में ज्यादा थे, ये यहाँ पर इसके अंतर्गत आते थे। तो गोपाल कृष्ण गोखले मुझे नहीं लगता किसी ने गलत किया होगा, ऑलमोस्ट सभी ने सही आंसर दिया है। वेरी गुड। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य तिलक के नाम से जाना जाने लगा था। कब से इनको लोकमान्य तिलक के नाम से जाना जाना लगा था?
Bal Gangadhar Tilak come to be known as Lokmanya Tilak when? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, वे एक लोकप्रिय शिक्षक बने तब से। ऑप्शन नंबर बी, उन्होंने एक लोकप्रिय अखबार शुरू किया तब से। ऑप्शन नंबर सी, सरकार ने उन्हें रेंड मर्डर केस में अभियुक्त बनाया तब से। या ऑप्शन नंबर डी, उन्होंने शिवाजी और गणपति उत्सव चालू किया तब से। याद रखना, शिवाजी और गणपति उत्सव बाल गंगाधर तिलक जी ने चालू किया था। हाँ, इसमें आपके आंसर डगमगाने लगे, एक जैसे आंसर नहीं आ रहे। अंशुल जी, मुकेश जी, रोशनी जी, मुली, मिली जी, ना ना ना, गड़बड़ गड़बड़, एक भी सही आंसर नहीं आया। मयंक तिवारी जी गलत, कृष्णकांत जी गलत गलत। कृष्णकांत अभी तो अपन बन गए, ठीक है, वही कृष्णकांत हो क्या? पीएससी में सेलेक्ट होने के बाद भी अभी भी एमसीक्यूज लग रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। निर्मल जी गलत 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 गलत। इसका सही आंसर होगा जब सरकार ने उन्हें रेंड मर्डर केस का केस का अभियुक्त बनाया था तब से इन्हें लोकमान्य तिलक के नाम से जाना जाने लगा था। डिस्क्रिप्शन देखते हैं। सरकार ने उन्हें option number C Rand murder case Rand murder case का जब अभियुक्त बनाया था तब से। आपको पता है कि चापेकर बंधु जो थे उनके द्वारा पूना के प्लेग कमिश्नर जो रेंड थे और लेफ्टिनेंट आयस्ट की हत्या के मामले में तिलक को हमने गिरफ्तार करवा दिया, मतलब उन्होंने गिरफ्तार कर लिया था, इन्होंने गिरफ्तार कर लिया। तब अठारह में 18 माह की जेल की सजा उन्हें मतलब बोलना चाहिए मिली थी। तब सभी को पता है कि तिलक बहुत लोकप्रिय नेता रहे और तब हमने वहां पर है ना, यहाँ पर पेपर में उनको, यहाँ पर तिलक को रातों रात अखिल भारतीय नेता के रूप में लोकप्रिय कर दिया और उन्हें लोकमान की उपाधि दी गई थी रातों रात। मतलब जैसे पता है कि एक बार आ, कोई व्यक्ति सही है और जनता का लाडला है, प्यारा है और उसको आपने जेल में डाल दिया और सही काम किया था इन्होंने, तो उनको रातों रात ये उपाधि दे दी गई थी इस केस के बाद से। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, लाला लाजपत राय ने किसे अपने राजनीतिक गुरु के रूप में माना था? Option number A Vivekananda, option number B Mazzini, option number C Garibaldi और option number D Dadabhai Naoroji. I repeat again, who did Lala Lajpat Rai consider as his political guru? जल्दी। मंगल सिंह जी। आंसर गलत नहीं होना चाहिए, बिल्कुल इजी प्रश्न है। Very good, very good Anshul Pawar ji, very very good, very very good.
इसका सही आंसर है मैजनी। ऑलमोस्ट सभी ने सही आंसर दिया, वेरी वेरी गुड। तो इजी टफ सब सारे प्रश्नों का कॉम्बिनेशन है, वेरी वेरी गुड। ठीक है, ये शेरे पंजाब के नाम से भी जाना जाते थे हमारे लाला लाजपत राय जी। ठीक है, इन्होंने मैजनी, गैरीबाल्डी, शिवाजी और कृष्ण जी की जीवनी लिखी है। याद रखना, इनसे रिलेटेड कौन-कौन है? मैजनी आपने देखा ही अभी प्रश्न था, गैरीबाल्डी, शिवाजी और श्री कृष्ण की जीवनी पढ़ी, लिखी, समझा, उस पर टीका लिखा है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे प्रश्न की ओर। जी हाँ, बिल्कुल सही, श्रद्धा जी, रोशनी जी, आशीष जी, गौरव जी, संजय जी, मुकेश जी और बहुत सारे लोग, सभी ने ऑलमोस्ट सही आंसर दिया है। ब्रिटिश ताबूत के कील साबित होगा। Very very good Anshul Pawar ji, very good, quotation बिल्कुल सही लिखा। आगे बढ़ते हैं, लॉर्ड रिपिन को किसने भारत का उद्धारक कहा? ठीक है, Edwin Arnold, option number B Sarojini Naidu, option number C P E Roberts और option number D Florence Nightingale. बहुत संभल कर आंसर दीजिएगा। ऑलमोस्ट इसका भी आंसर सही, गलत, एक आंसर गलत आ गया। इसका सही आंसर है फ्लोरेंस नाइटिंगेल, सरोजनी नायडू नहीं है। ठीक है, जिसने भी आंसर दिया है ये फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने इनको यहाँ पर भारत के उद्धारक की संज्ञा दी। अब फ्लोरेंस नाइटिंगेल कौन थी देखो, ठीक है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल को आधुनिक नर्सिंग आंदोलन का जन्मदाता माना जाता है। पहली बात, प्रश्न आ सकता है कि आधुनिक नर्सिंग आंदोलन का जन्मदाता किसे माना जाता है? फ्लोरेंस नाइटिंगेल को। दूसरा, दया व सेवा की प्रतिमूर्ति Florence Nightingale the lady with lamp के रूप में किसे जाना जाता है? तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल को जाना जाता है। दीपक वाली महिला किसे कहा जाता है? फ्लोरेंस नाइटिंगेल को कहा जाता है। और लॉर्ड कर्जन को भारतीय राष्ट्रवाद का उत्प्रेरक कहा जाता है। ठीक है, इनके टाइम की क्योंकि ये बात थी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। Very very good Anshul Pawar ji, 12 अगस्त को नर्स डे, वेरी गुड। ठीक है, अगला बढ़ते हैं, बंगाल विभाजन के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? Let the movement against the partition of Bengal. Option number A C R Das, option number B Rabindranath Tagore, option number C Ashutosh Mukherjee और option number D Surendranath Banerjee. Which is the right answer?
Pranav Soni ji very good. Madhav Tomar ji very very good. They answer Ritu Kaurav ji good. Ravishankar 115 ji, Roshni ji, Roshni Yadav, Roshni Sivhare, Krishnakant Patel, Rani very good very good very good very very good. सही आंसर बंगाल विभाजन के विरुद्ध में हुए आंदोलन का नेतृत्व जो है वो सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने किया था। Option number D is the right answer Anshul Pawar ji. ठीक है, अब बंगाल विभाजन कब हुआ था तो सबको पता होगा 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन यहाँ पर हुआ था। और इस दिन राखी दिवस मनाने का सुझाव किसने दिया था? रविंद्रनाथ टैगोर ने। याद रखना, बंगाल विभाजन के दिन राखी दिवस मनाया जाएगा, ये बात किसने कही थी या किसने सुझाव दिया था? तो 16 अक्टूबर को राखी दिवस मनाने के रूप में सुझाव देने वाले व्यक्ति थे रविंद्रनाथ टैगोर, बंगाल विभाजन के उपलक्ष्य में। बंगाल विभाजन के विरुद्ध में पहली बार स्वदेशी और बहिष्कार की घटना को संघर्ष की विधि के रूप में अपनाया गया था। बेटा यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन है ना वो आप एज एन टू मार्कर भी यूज कर सकते हो मेंस के लिए। तो ये पूरी जो सीरीज है ना वो आपकी तैयारी प्री प्लस मेंस के फॉर्मेट में कर रही है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। धन्यवाद Mayank ji, very very good. अगले प्रश्न की ओर तैयार है? निम्न में से किस नेता ने महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह का विरोध किया था? महात्मा गांधी ने जो चंपारण सत्याग्रह चलाया था उसका विरोध किया था। Option number A Mushrul Hasan, option number B Francis Robinson, option number C Peter Hardy और option number D W C Smith. ठीक है, which of the following leaders opposed Mahatma Gandhi Champaran Satyagraha? Very good Anshul Pawar ji, very very good. Rabindranath Tagore ji ने बोला था, very very good very good very good. पढ़े लिखे लग रहे हैं अंशुल पवार जी हिस्ट्री को। गुड, इसका आंसर दें। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, रविन्द्रनाथ टैगोर जी का बारे में लिखा है। निम्नलिखित में से किस नेता ने महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह का विरोध किया था? तो मुसरुल हसन ने इनका विरोध करा था। दो लोग थे, ठीक है, लेकिन ऑप्शन में नहीं था, तो यहाँ पर देख लेते हैं कौन कौन दो थे। मुसरुल हसन और एनजी रंगा, दोनों का नाम याद रखना। महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह, जो उनका पहला सत्याग्रह था 1917 में, उसका विरोध किया था कि ये महात्मा गांधी जी को नहीं चलाना चाहिए था। ठीक है, 1916 में जब लखनऊ अधिवेशन में राजकुमार शुक्ल जी ने, ठीक है, चंपारण सत्याग्रह हेतु इन्हें आमंत्रित किया था, ये तब की घटना है। मतलब चंपारण सत्याग्रह जो है वो महात्मा गांधी जी ने किसके आग्रह पर चलाया था? तो वो चलाया था राजकुमार शुक्ल जी ने, उनको आमंत्रित किया था चंपारण में सत्याग्रह करने के लिए। ठीक है, गॉट इट। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा।
महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा किस आदर्श वाक्य के साथ में आरंभ करी थी? महात्मा गांधी जी ने जो दांडी मार्च चलाया था उसमें उनका आदर्श वाक्य क्या था? ऑप्शन नंबर ए विजय अथवा मौत, ऑप्शन नंबर बी आधे से ज्यादा गलत दोगे, संभल के पढ़ना है ना, जो मैं पढ़ रही हूँ एकदम से आंसर मत दो, करो या मरो। ऑप्शन नंबर सी अभी अथवा कभी नहीं, ऑप्शन नंबर डी अंत तक लड़ो। बताएं, which with which motto did Mahatma Gandhi start the Dandi March? Bharti ji नहीं नहीं, मैंने बोला था ना संभल के, एक भी सही आंसर नहीं आया। गलत रोशनी जी, गलत पवन जी, डी ऑप्शन नहीं, गलत भारती जी, रविशंकर जी गलत ऑप्शन नहीं, रानी जी ऑप्शन नंबर सी नहीं, गलत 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 गलत, ना ना ना, ऑप्शन नंबर एक आ गया। अब देखो तीन ऑप्शन तो है ही नहीं, तो एक ने तुक्का मार दिया कि अब बचा ए, ए ही लिख देते हैं, बिल्कुल सही, ए ही सही है, विजय अथवा मौत, चतरे कहीं के, ठीक है। रोशनी सिवरे जी, हाँ मिली राय जी ए, सबने बी सी डी तो लिख दिया, अब बचा ए तो ए ही सही होगा, है ना। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, ठीक है। इतने बार पढ़ा लेकिन पता ही नहीं है कि किस मोटो के साथ में गांधी जी ने ये चालू करा था। बिल्कुल इजी प्रश्न है, उसके बाद भी हमने ये पढ़ा नहीं और आए हुए प्रश्नों को शामिल किया है हमने। दांडी मार्च की शुरुआत सभी को पता है कब से कब तक चला, 12 मार्च से 6 अप्रैल 1930 साबरमती आश्रम से यहाँ पर यह हमारा दांडी मार्च जो है वो क्या हुआ, स्टार्ट हुआ था, ठीक है। यहाँ पर इसके अलावा दांडी यात्रा की सूचना, सूचना गांधी जी ने इरविन को दी थी। ये प्रश्न भी बनता है कि गांधी जी ने किसको इसकी सूचना दी थी कि हम ये चला रहे हैं, तो लॉर्ड इरविन को दी थी। सुभाष चंद्र बोस ने इसकी तुलना, जो हमारी दांडी मार्च है उसकी तुलना भारत मतलब नेपोलियन की अल्बा पेरिस यात्रा से की थी, ठीक है, याद रखना। या इसको सिंपल बोल सकते हैं कि पेरिस मार्च से करी थी नेपोलियन के। पहला ये तो सबको पता है नेपोलियन मार्च से दांडी यात्रा की तुलना की गई थी। दूसरी एक और देखो, मुसोलिनी ने रोम मार्च से इसकी तुलना करी थी। रोम मार्च से मुसोलिनी वहीं के थे और पेरिस मार्च से, ठीक है, यहाँ पर तुलना करी थी नेपोलियन ने। और 5 मई को गांधी जी को गिरफ्तार करने के बाद में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने करा था, तो ये भी आता है अब्बास तैयब जी ने इसकी बागडोर संभाली थी। जब गांधी जी ने ग-, गिरफ्तार हो गए थे तो उसकी बागडोर किसने संभाली थी, अब्बास तैयब जी ने। बाकी आपको पता है कि कौन सा आंदोलन चलाया, क्या पढ़ाया, जो इजी फैक्ट है वो आपको पता है, ठीक है। ये फैक्ट शायद नहीं पता होंगे, इसीलिए मैंने इनको शामिल करा और ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। बाकी दांडी मार्च, नमक सत्याग्रह, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, ये सब पढ़ते हैं अपन, सब पढ़ते हैं। इजी फैक्ट हमको पता है, ये इजी फैक्ट है, लेकिन कहीं ना कहीं हमको ये पता नहीं होते, इसलिए ये सारे फैक्ट को यहाँ शामिल करा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
किसने इरविन तथा गांधी को दो महात्मा कहा? Who called Irwin and Gandhi as two Mahatmas? Option number A Meera Behn, option number B Madan Mohan Malviya, option number C Sarojini Naidu और option number D Jawaharlal Nehru. Telegram की लिंक शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। गुड इवनिंग गौरव जी। आ, रेणुका जी, Telegram की लिंक हर वीडियो के नीचे है और सेम नाम से अगर आप Telegram में सर्च करोगे ruchidharmanpathshala तो आप ज्वाइन कर लोगे। वेरी गुड, इसको ऑलमोस्ट सभी ने सही आंसर दिया, सारे लोगों ने। Pranav Soni ji, Sandeep Tiwari ji, very very good, very very good. Ojha ji, ठीक है, नहीं नहीं गलत आ गए रजित जी, इसका सही आंसर है सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू जी गांधी जी की बहुत बड़ी समर्थक थी, अगर आपको पता होगा, और इनके साथ इन्होंने चाहे सविनय अवज्ञा आंदोलन हो चाहे भारत छोड़ो आंदोलन हो, दोनों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और नारी सशक्तिकरण के लिए हमेशा ये आगे रही हैं। नारियों को आगे बढ़ाना, उनको मोटिवेट करना, हमेशा इन्होंने नारियों को आगे बढ़ाया सरोजनी नायडू जी ने। दूसरी बात, ये बहुत अच्छी कवित्री थी, बहुत सारी कविताएं लिखा करती थी, इसीलिए गांधी जी ने इनको, कुछ फैक्ट देख लेते हैं, इसीलिए गांधी जी ने सरोजनी नायडू को भारत की कोकिला कहा है। ये भी प्रश्न आता है, एक लता मंगेशकर को भी कहा जाता है, लेकिन लता मंगेशकर जी को स्वर कोकिला कहा जाता है, और गांधी जी ने किसको बोला है भारत की कोकिला? तो ये बोला है सरोजनी नायडू जी को। क्यों? इनकी कृतियां, इनकी कविताओं के कारण बोला है। दूसरा, सरोजनी नायडू जो है वो पहली महिला राज्यपाल थी, आप सभी जानते हैं, ठीक है। इसके अलावा, ठीक है, लिख ही देती हूँ, सरोजनी नायडू जो हैं इन्हें स्वर कोकिला की उपाधि किसने दी? कॉन्फ्रेंस में भी गांधी जी के साथ, हाँ जी, सेकंड राउंड, हाँ जी, हर जगह, मतलब ये गांधी जी की बहुत बड़ी समर्थक थी। अगर आप देखो तो सविनय अवज्ञा आंदोलन में भी इन्होंने साथ दिया था, भारत छोड़ो, ये दो आंदोलन इनके बहुत फेमस है। और सविनय अव-, अवज्ञा आंदोलन जो है ना, इसके लिए इनको जेल भी जाना पड़ा था, याद रखना। अभी आपने ये आंदोलन की बात करी तो मैं आपको एक और फैक्ट बता देती हूँ। सविनय अवज्ञा आंदोलन के कारण ये 21 माह की जेल, अ, की जो या कारावास की जो सजा है वो काटी थी। याद रखना प्लीज, कभी-कभी ऑप्शन में भारत छोड़ो आंदोलन भी आता है, तो भारत छोड़ो आंदोलन से भी इनका संबंध था, लेकिन भारत छोड़ो आंदोलन की जगह 21 माह का अगर कारावास की सजा आती है तो वो सविनय अवज्ञा आंदोलन के कारण मिली थी इनको, सरोजनी नायडू को, ठीक है। और ये पहली महिला राज्यपाल थी, सभी जानते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट, सरोजनी नायडू की जयंती पर 13 फरवरी को, तेरह फरवरी को, जो कि अभी आने वाला है, राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। चूंकि मैंने बताया इन्होंने महिला सशक्तिकरण के लिए, ठीक है, बहुत कार्य किए थे, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, बाकी बहुत सारे फैक्ट आपको पता होंगे इनके बारे में, ठीक है, कि महिला सशक्तिकरण के लिए कार्य किया, ठीक है। और एक और मजेदार, नेशनल वुमेन्स डे, जी, पहली महिला भारतीय अध्यक्ष भी बनी थी। हाँ, बहुत सारी चीजें हैं, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताई। तेरह फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस, कोकिला या भारत कोकिला के रूप में जानी जाती हैं और ये उपाधि उनको गांधी जी ने दी थी। अच्छा, एक और मजे की बात बताऊं, गांधी जी ने उन्होंने एक, आ, मतलब स्वर कोकिला या भारत कोकिला के रूप में इनको उपाधि दी, दी और ये गांधी जी को प्यार से मिक्की माउस कहकर बुलाती थी। हाँ जी, बिल्कुल सही सुना। मैं एक दिन ऐसे ही पढ़ रही थी इनके बारे में, तो वहां लिखा हुआ था कि ये गांधी जी को मिक्की माउस कहकर बुलाती थी। खैर, ऐसा प्रश्न तो नहीं आएगा पीएससी में, लेकिन गांधी जी ने इन्हें भारत कोकिला के रूप में अभिभूत किया। पहली महिला राज्यपाल, सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए जेल और भारत छोड़ो आंदोलन से भी इनका संबंध था। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, भारत छोड़ो आंदोलन का नारा किसने दिया? एमपीपीएससी के फेवरेट क्वेश्चन में से दो बार आ चुका प्रश्न है। Who gave the slogan quit India? Option number A Mahatma Gandhi, संभल कर देखना, ठीक है। Option number B Yusuf Meher Ali, option number C Jawaharlal Nehru, option number D Aruna Asaf Ali. Please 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 गलत मत दो आंसर। व्यापम में आ सकता है मिक्की माउस वाला, बिल्कुल अंशुल पवार जी, अपने एमपीपीएससी में तो नहीं आएगा, व्यापम में आ सकता है। मैम कुछ भी नहीं पढ़ा है, केवल आपकी सीरीज देखकर चले जाएं तो क्या प्रश्न या ये क्लियर हो जाएगा? गारंटी नहीं देती, कोशिश करा है। इन दस हजार फैक्ट में से कुछ फैक्ट तो देखने पक्का मिलेंगे, इतनी गारंटी है, लेकिन पूरे देखने मिलेंगे वो मेरे को भी नहीं पता एमपीपीएससी का बेटा, है ना। तो मैं ये फालतू का ये नहीं बोलूंगी कि नहीं मेरी बस सीरीज देख लो और तुम्हारा प्रीलिम्स क्वालिफाई हो जाएगा, इतना झूठ नहीं है ना। आपने अगर पढ़ा है उसके साथ में आप ये क्वेश्चन लगाते हो तो ये क्वेश्चन आपको बूस्ट करने का काम करेंगे, इतना जरूर मैं बोल सकती हूँ। गलत आंसर दे रहे हो महात्मा गांधी जी, एनसीईआरटी और बुकलेट में मिलता भी है, 2018 एमपीपीएससी में भी, एमपीएसआई में भी, और बहुत सारे प्रश्नों में ये पूछ चुका है। बात समझ में आई, लेकिन इसका सही आंसर महात्मा गांधी नहीं है। प्लीज लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करो, इसका सही आंसर है यूसुफ मेहर अली। एमपीपीएससी ने सही माना है। हालांकि अगर ये यूसुफ मेहर अली नहीं लगाता तो हम भी महात्मा गांधी ही लगा कर आते, ठीक है। Yusuf Meher Ali is the right answer. नहीं सौरभ जी, यूसुफ मेहर अली, ठीक है, महात्मा गांधी जी नहीं आएगा।
और इंकलाब जिंदाबाद बात का नारा मौलाना हसरत मोहानी ने दिया। जय हिंद का नारा याद रखना है ना, पूरे नारे याद रखना ये, ठीक है। जैनुल आबुद्दीन हसरत हैदराबादी ने दिया जय हिंद, ठीक है। भारत छोड़ो का प्रस्ताव के लेखक जवाहरलाल नेहरू थे। भारत छोड़ो आंदोलन के समय महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था। बात समझ में आई। और आंदोलन के समय नेताओं को गिरफ्तार करने हेतु ऑपरेशन जीरो आवर चलाया गया था। सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट। लूसेंट में भी यूसुफ मेहर अली दिया, बाद में दिया है, पहले उसने भी महात्मा गांधी दिया था। चलिए मैम, पेपर फाइव और पेपर सिक्स कब से शुरू हो गया? मिली जी पहले ही बताया था, पेपर फाइव और पेपर सिक्स शुरू भी हो गया और 28 फरवरी तक हम इसको कंप्लीट करा देंगे, ठीक है। हाँ जी, एप्लीकेशन पे शुरू हो चुका है मिली जी। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से किसने कहा था भारत का, भारत की मुक्ति महात्मा गांधी के नेतृत्व में नहीं होगी? Who among the following had written India liberation will not take place under the leadership of Mahatma Gandhi? Option number A Subhash Chandra Bose, option number B M A Jinnah, option number C Lala Lajpat Rai और option number D K T Telang. जल्दी बताएं एमपी ट्वेंटी किसने कहा था ये? इतना अच्छा काम किया लेकिन तो भी इनका विरोध करते थे लोग। गलत गलत गलत। पवन जी गुड, रजित जी गुड। चलिए इसका सही आंसर है option number A Subhash Chandra Bose, ठीक है। बोस, रजित जी बोस, वेरी गुड, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस ने ये चीज बोली थी, आपको सबको पता है, और बोस सीरीज देखना बड़ा मजा आएगा, मेरे को तो बहुत अच्छी लगी, ठीक है। इन्होंने अपनी आत्मकथा के प्रथम भाग, सुभाष चंद्र बोस की आत्मकथा के प्रथम भाग द इंडियन स्ट्रगल में ये बात लिखी कि महात्मा गांधी ने देश की अभूतपूर्व सेवा की है, किंतु उनके नेतृत्व में भारत की मुक्ति नहीं होगी। ये बात बोली थी सुभाष चंद्र बोस ने। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। साई साई मैम मुझे आपकी क्लास कल ही मिली है, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, thank you ji Sai ji, welcome. YouTube पर नहीं होगी मिली जी, यूट्यूब पर पेपर फाइव और पेपर सिक्स की क्लासेस होंगी, लेकिन फुल कोर्स जो है वो अवेलेबल होगा एप्लीकेशन पे। मैम जबलपुर से है क्या से हो? जी मैं जबलपुर से हूँ। वेरी गुड अंशुल पवार जी, बिल्कुल सही बोला आपने, बोस का कोटेशन लिखा है यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, 14 जुलाई 1942 को कांग्रेस कार्य समिति द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव कहाँ पारित किया गया था? भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव, option number A Bombay, option number B Wardha, option number C Lucknow, option number D Calcutta.
जल्दी जल्दी बताएं इसका आंसर। डिस्क्रिप्शन में भी प्रश्न है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम केवल प्रश्न प्रश्न लगाते तो हमारा यहाँ पर टाइम जल्दी हो जाता, लेकिन डिस्क्रिप्शन में प्रश्न से ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट छुपे हुए हैं, ठीक है जी। इसका सही आंसर होगा 14 जुलाई 1942 को कांग्रेस कार्यकारी समिति द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव वर्धा में पारित किया गया। ऑलमोस्ट सही आंसर वर्धा, ठीक है, वर्धा में पारित किया गया था। बेटा प्रणव गलत आंसर मत दो, ये इजी प्रश्न है और याद रखना अगर पीएससी में इजी प्रश्न गलत गड़बड़ हो रहा है तो सिलेक्शन से दूर हो गए। 14 जुलाई 1942 को कार्यकारी समिति द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन पारित किया गया था वर्धा में, ठीक है। अगला, भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित किए जाने के दौरान ब्रिटिश पार्लियामेंट में किसने यह टिप्पणी की थी कि अब तो सत्ता दुर्जनों, बदमाशों और लुटेरों के हाथे में चली जाएगी, ये आपस में खूब लड़ेंगे और भारत, भारत की राजनीतिक झगड़ों में फंस जाएगा, ठीक है। और ये आज भी होता है, ठीक है, कि ये नेता आपस में लड़ेंगे और राजनीतिक झगड़ों में ही उलझ के रह जाएंगे। ये बात किसने कही थी? Option number A Clement Attlee, option number B यहां पर Viscount Templewood, option number C Winston Churchill और option number D Stafford Cripps. Ma'am आपसे एसआई पढ़ना है? जी बिल्कुल पढ़ सकते हो, मुझे लगा आपने एसआई के लिए पढ़ा है। जी एसआई के लिए मैं पहले आकार और बहुत सारे इंस्टीट्यूट में पढ़ाती थी, अभी फिलहाल पीएससी पढ़ा रही हूँ। जी ये बताएं इसका सही आंसर। बिल्कुल ऐसा ही पढ़ेंगे बेटा, अभी आ तो जाए वो, ठीक है। इसका सही आंसर है very good Winston Churchill, option number C is the right answer. उन्होंने कहा था भारतीय नेताओं को राज्य सत्ता हस्तांतरित किए जाने के प्रश्न पर एक बहस के दौरान इन्होंने पार्लियामेंट में ये टिप्पणी करी थी और ये टिप्पणी आज भी सही साबित होती है, ठीक है। आज भी हमारे यहाँ यही हो रहा है, ठीक है, जो इन्होंने इतने टाइम पहले बोल दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। चंपारण किसान आंदोलन का इतिहास किसने लिखा है? Option number A Mahatma Gandhi द्वारा, option number B Rajendra Prasad, option number C Jawaharlal Nehru और ऑप्शन नंबर डी सरदार पटेल। बताएं, बहुत ध्यान से आंसर देना प्लीज, क्योंकि चंपारण देखोगे और तुरंत टिक कर दोगे क्या, गांधी जी। तो प्लीज याद रखना राजेंद्र प्रसाद जी गांधी जी की बहुत इज्जत करते थे और उनके बहुत बड़े समर्थक में से रहे हैं राजेंद्र प्रसाद जी, तो इन्होंने लिखा था, जबकि चंपारण आंदोलन संबंधित है गांधी जी से चलाया था, उनका पहला सत्याग्रह था, आप सभी जानते हो। लेकिन इससे सम, इससे संबंधित जो पूरी बात लिखी है वो लिखने वाले कौन थे? Rajendra Prasad ji, Rajit ji, very very good. और राजेंद्र प्रसाद जी देश के पहले राष्ट्रपति रह चुके हैं और देश के पहले राष्ट्रपति थे, पता है आपको, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है।
तिलक स्वराज फंड के दौरान बनाया गया था? मतलब तिलक स्वराज फंड जो था उसके दौरान आपने क्या बनाया था उसके बारे में बात हो रही है। असहयोग आंदोलन, ऑप्शन नंबर बी बारदोली सत्याग्रह के टाइम पर, ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान बनाया गया था तिलक स्वराज फंड की, होम रूल आंदोलन के दौरान बनाया गया था। मुझे लगता है ये हर कोई सही बोलेगा, फिर गलत बोल रहे हो यार। ये इजी प्रश्न है, कब बना था तिलक स्वराज फंड और इसमें भयंकर सारे पैसे आ गए थे, पढ़ा होगा ना पूरी कहानी, जल्दी बताएँ। इसका सही आंसर है असहयोग आंदोलन के दौरान आपने देखा था कलकत्ता में 1920 में एक विशेष अधिवेशन बुलाया गया था, ठीक है, और हाँ जी असहयोग आंदोलन के दौरान, लेकिन पहले गलत आंसर नहीं देना था ना बेटा, ठीक है। असहयोग आंदोलन के दौरान कलकत्ता में एक विशेष अधिवेशन में इस आंदोलन का प्रस्ताव पारित किया गया था और इस आंदोलन मतलब अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाले व्यक्ति कौन थे? लाला लाजपत राय, पता है आपको। और इसका वर्ष क्या, लक्ष्य क्या था याद रखना, एक वर्ष के भीतर स्वराज की प्राप्ति कर लेना, ये भी आता है कि इसका लक्ष्य क्या था, ठीक है। और यह आंदोलन चौरा चोरी कांड जो है 5 फरवरी 1922 के कारण स्थगित कर दिया गया था, ठीक है। और इस टाइम गांधी जी जो थे वो कहां पर थे प्रश्न बनता है, तो गांधी जी जो हैं वो बारदोली में थे और तब वहां पर ये कांड होने के बाद में गांधी जी ने इस आंदोलन को वापस ले लिया था। उम्मीद करती हूं ये बात आपको पता होगी। अगले प्रश्न की और चलते हैं। हाँ जी, आंदोलन के ही फर्स्ट डे इनकी डेथ हो गई थी। गांधी जी बोलते थे कि मेरा एक मजबूत कंधा चला गया। बहुत सही अंशुल पवार जी। अंशुल पवार जी की हिस्ट्री जो लगता है मुझे फेवरेट है, ये कोटेशन के ऊपर कोटेशन लिखते जा रहे हैं। वेरी वेरी गुड, बहुत बढ़िया बात बोली जी हाँ, ठीक है। अगला बढ़ते हैं और इसलिए ये इंपॉर्टेंट था। भारतीय क्रांति की जननी किसे कहा जाता है? भारतीय क्रांति की जननी कौन है? Who called the mother of Indian revolution? Option number A Annie Besant, option number B Sarojini Naidu, option number C Snehlata Wadekar और option number D madam Bhikaji Cama. बहुत अच्छी क्लास है, धन्यवाद रेणुका जी, वेरी गुड बेटा। इसका आंसर ऑलमोस्ट सभी ने दिया। सौरभ जी बेटा भारतीय क्रांति की जनक, ये लूसेंट के पीछे पन्ने में भी लिखा है। ये प्रश्न गलत करोगे ना तो मन करता है कि बहुत चिल्लाओ। क्यों गलत कर रहे हो? भारतीय क्रांति की जननी, बहुत आया हुआ प्रश्न है, झंडा फहराया था जाकर इन्होंने वहां पर, ठीक है। इसका सही आंसर है मैडम भीकाजी कामा।
है ना। भारतीय क्रांति की माँ, भारतीय क्रांति की जननी कहा जाता है मैडम भीकाजी कामा को। 1907 में पेरिस में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सोशलिस्ट सम्मेलन में राष्ट्रीय ध्वज इन्होंने फहराया था और तब इनको ये चीज मिली थी, ठीक है। और मैडम कामा दादा भाई नौरोजी की निजी सचिव रही हैं। किसकी निजी सचिव रही हैं? दादा भाई नौरोजी की। बात समझ में आई, जो कि एक पारसी महिला थी। अगला बढ़ते हैं। हाँ जी, बिल्कुल सही प्रियांशी जी। अगला प्रश्न, निम्न में से किस संस्था की स्थापना डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने नहीं की? नहीं की, याद रखना है ना। और कौन कौन सी की ये तो याद ही रखना। Option number A the Independent Labour Party, option number B the Peasant and Workers Party, option number C the Republican Party और option number D the Scheduled Caste Federation. धन्यवाद रेणुका नंदिनी जी, मैम आप बहुत अच्छा पढ़ाती हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। Very good, very good Manish ji, very good. गड़बड़ अभी भी गड़बड़ कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं बेटा, सीख जाओगे। लेकिन अभी भी मतलब एक दिन ऐसा आना चाहिए कि सब पूरे स्क्रीन पर यहाँ ऊपर से लेकर नीचे तक बिल्कुल राइट आंसर दिखना चाहिए। एक ही ए आंसर है तो सबके आंसर ए, बी ऑप्शन है तो सबके बी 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 ऐसे आंसर दिखना चाहिए, ठीक है। अभी वेरिएशन दिखता है। चलिए, निम्नलिखित में से बी आर अंबेडकर ने कौन सी संस्था की स्थापना नहीं करी? तो इसका सही आंसर है the Peasant and Worker Party, इसकी स्थापना इन्होंने नहीं करी, ठीक है। कमेंट करके बताओ तो फिर किसकी पार्टी थी ये, अब भी कमेंट करो। और डेली के जो होमवर्क दे रही हूँ ना वो आप कमेंट में नहीं लिख रहे हो। लास्ट में आप पांच छह प्रश्न मैं ऐसे डालना चालू कर दूंगी जिसके आंसर आपको देने होंगे, ठीक है। आप इसका आंसर नहीं देते हो, भले ही सर्च करके दो, वीडियो देखो कि कौन से प्रश्न पूछे, क्या पता पीएससी वही प्रश्न पूछ ले बेटा, ठीक है। अंबेडकर ने राजनीतिक दलों के रूप में 1936 में सबसे ज्यादा important Indian Independent Labour Party की स्थापना करी थी। 1942 में द शेड्यूल कास्ट फेडरेशन की स्थापना करी थी। पिछली पीएससी में भी बी आर अंबेडकर की समिति की स्थापना और कौन-कौन सी समिति है ये आ चुका है, ठीक है। और अपनी मृत्यु के कुछ माह पूर्व 1956 में उन्होंने एक नए दल के रूप में द रिपब्लिकन पार्टी की स्थापना करी थी, लेकिन ये जो है घोषणा करी थी, किंतु ये दल उनकी मृत्यु के बाद अस्तित्व में आया था, तब तक उनकी मृत्यु हो चुकी थी, ठीक है। चलिए अगला बढ़ते हैं प्रश्न की ओर। निम्न में से कौन अंतरिम सरकार के सदस्य नहीं थे? नहीं प्रश्न अच्छे से पढ़ना, ठीक है। Who among the following was not a member of अंतरिम गवर्नमेंट? जवाहरलाल नेहरू, बलदेव सिंह जी, गजनफर अली और B R Ambedkar. Very good, very good Mayank ji, सबसे पहले answer. Very very good Mukesh Verma ji, very very good Himank Aryan ji, Anshul Pawar ji, Priyanshi ji, ठीक है, गौरव जी, सौरभ जी, अरे गौरव जी गड़बड़ कर दिया, लिंक तोड़ दी, सी ऑप्शन नहीं, गलत, गधे कहीं के। सही आंसर है बी आर अंबेडकर, नहीं थे, और ये आउट क्वेश्चन में से है। ये अंतरिम सरकार के यहाँ पर बोलना चाहिए सदस्य नहीं थे, बल्कि अंतरिम सरकार में विधि लीग द्वारा नामित, ठीक है, जोगेंद्र नाथ मंडल अंतरिम सरकार में थे, जबकि बी आर अंबेडकर जो थे वो विधि मंत्री थे स्वतंत्र भारत के। बात समझ में आई? 2 सितंबर 1946 को पंडित नेहरू ने नेतृत्व में अंतरिम सरकार की स्थापना हुई थी। कब हुई थी अंतरिम सरकार का गठन? 2 सितंबर 1946 को नेहरू जी द्वारा किया गया था और इसका गठन कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर किया गया था। Got it? लेकिन प्लीज याद रखना, अंबेडकर जी गलत मत करना, विधि मंत्री पहले थे, बाद में स्वतंत्रता के बाद में, अंतरिम सरकार में नहीं। अगला, भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? प्लीज बहुत अच्छे से। Option number A C Rajagopalachari, option number B Maulana Abul Kalam Azad, option number C Jawaharlal Nehru और option number D J B Kripalani. Very good Priyanshi ji, very good very good very good. याद रखना कब पूछा है, भारत विभाजन के समय। दो चीज याद रखना, ठीक है, 15 अगस्त 1947 के दिन भी आता है और भारत विभाजन के समय भी आता है, तो ये दोनों चीज फैक्ट अच्छे से याद रखना। इसका सही आंसर है जेबी कृपलानी। वेरी गुड, ठीक है, प्रियांशी जी ने नाम लिख कर दिया था इसका आंसर। ठीक है, 23 सितंबर 1946 को मेरठ अधिवेशन में ये अध्यक्ष बने थे जेबी कृपलानी जी, और नवंबर 1947 तक इन्होंने कांग्रेस की अध्यक्षता करी थी। और इनके इस्तीफे के बाद में, यही मैं बात बताना चाह रही हूं, राजेंद्र प्रसाद जी जो है वो क्या बने थे, अध्यक्ष बने थे। Got it? ठीक है, तो राजेंद्र प्रसाद जी और जेबी कृपलानी में बहुत कंफ्यूजन होता है, तो प्रश्न को बहुत ध्यान से पढ़िएगा कि पूछना क्या कहा चाह रहा है वो। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्न में से किसने भारत शासन अधिनियम 1935 को गुलामी का अधिकार पत्र कहा था? और ये सिलेबस में पहले बहुत ज्यादा पूछा जाता था। ठीक है, who among the following had called the government of India act 1935 as charter of slavery? Option number A Jawaharlal Nehru, option number B M A Jinnah, Mohammad Ali Jinnah, option number C Rajendra Prasad और ऑप्शन नंबर डी मौलाना आजाद। जल्दी बताएं इसका आंसर, जल्दी से जल्दी से।
इसका सही आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू, जो भारत के पहले प्रधानमंत्री बने थे। ठीक है, इन्होंने ये बात बोली थी और ये पहले विदेश मंत्री भी थे, याद रखना जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, आगे इनके बारे में मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। भारत में भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था? भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन कब किया गया था? Option number A 1950, option number B 1956, option number C उन्नीस सौ बावन, ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ इक्यावन। बताएं इसका सही आंसर बेटा। ऑलमोस्ट सभी का सही आंसर। सौरभ विश्वकर्मा जी 1956, रानी जी 1956, मयंक तिवारी जी B option, Anshul Pawar ji B, Ravishankar ji B, Rajit ji 1956, Mukesh ji B, Nirmala ji, आप फिर पूरे आंसर सही। वेरी गुड, यही दिन आना चाहिए कि पूरे, चाहे टफ प्रश्न भी हो, पूरे आंसर ऊपर से लेकर नीचे तक सही। सही आंसर है बिल्कुल 1956। सभी जानते हैं 1947 के बाद में भारत में बहुत सारी ऐसी जगह थी जहां पर राज्यों के पुनर्गठन की मांग उठने लगी थी और इसी मांग को ध्यान में रखते हुए 1956 में, ठीक है, यहां पर हमने तिरपन में वास्तव में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया था और इसी की अनुशंसा पर राज्य पुनर्गठन आयोग के जो अध्यक्ष फजल अली थे और दो अन्य सदस्य के एम पणिक्कर और हृदयनाथ कुंजरू जो थे, जो थे उन्होंने अपनी रिपोर्ट प्रकाशित करी और 1956 में राज्य जो है भाषाई आधार पर यहाँ पर अस्तित्व में आए थे। तो ये पूरा डिस्क्रिप्शन यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। और इसी के आधार पर तेलुगु भाषाई राज्य आंध्र प्रदेश पहला राज्य था जो भाषा के आधार पर गठित हुआ था, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। भारत के पहले विदेश मंत्री कौन थे? अब भी बताया था, option number A Jawaharlal Nehru, option number B Sardar Patel, option number C Krishna Iyer, option number D Vijay Lakshmi Pandit. Very very good, very good, very good, very good, बिल्कुल सही। इसका सही आंसर है नेहरू जी। याद रखना, बहुत अच्छी बात है जो आपको देखने को मिलेगी। नेहरू जी जो थे वो पहले विदेश मंत्री थे और मजे की बात 27 मई 1964 को वो पहले विदेश मंत्री बने थे। अब ये बात क्यों बोल रही हूं, क्योंकि तब तक में ये जो पूरा 17 साल तक ये पद जो है वो जवाहरलाल नेहरू जो हमारे पहले प्रधानमंत्री थे उन्हीं के पास रहा था। तो और ये भारत पर सबसे लंबे समय तक विदेश मंत्री रहने वाले व्यक्ति भी रहे। क्यों? क्योंकि तब तक हम इन्होंने ये जो विदेश मंत्री का जो कार्यभार है या पद है या दायित्व है ये अपने ही पास रखा था। तो इस ओहदे से सत्रह साल तक लगातार इन्हीं के पास में ये पद रहा था और इस हिसाब से ये पहले विदेश मंत्री भी हुए, सबसे लंबे समय तक रहने वाले भी विदेश मंत्री यही थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑपरेशन मेघदूत किसका कोड नाम था? ठीक है, गोवा और अंजदीप द्वीपों पर कब्जा करना, सियाचिन ग्लेशियर पर कब्जा करने के लिए ऑपरेशन मेघदूत चलाया गया था, कारगिल युद्ध में घुसपैठियों को पीछे ढकेलने के लिए या पोखरण परमाणु परीक्षण के लिए ऑपरेशन मेघदूत चलाया गया था। Which is the right answer, please बताएं। ऑपरेशन मेघदूत, जल्दी जल्दी जल्दी। ऑपरेशन मेघदूत संबंधित है सियाचिन ग्लेशियर पर कब्जा, प्लीज याद रखना, सियाचिन ग्लेशियर पर कब्जा करने के लिए चलाया गया था, है ना। ये भारतीय सशस्त्र बल द्वारा सैन्य कोड का नाम था, आपने मूवी भी देखी होगी इसमें। और 13 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को, ठीक है, दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध स्तर पर ये युद्ध छिड़ा था और इसके परिणाम स्वरूप सियाचिन ग्लेशियर पर सशस्त्र बल को पूरा अधिकार प्राप्त हो गया था। मतलब हमने इस पे भारतीय सशस्त्र बल ने अपना अधिकार क्षेत्र में सियाचिन ग्लेशियर को लाया था। ठीक है, लेफ्टिनेंट जनरल प्रेमनाथ हून ने इसका नेतृत्व किया था। किसने नेतृत्व किया था? प्रेमनाथ हून। ठीक है, और ये इनका कोड नेम था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ था? एमपीपीएससी में अगेन आया हुआ प्रश्न जो अभी फिर इंपॉर्टेंट हो सकता है। Option number A San Francisco, option number B New York, option number C London और ऑप्शन नंबर डी पेरिस। जल्दी बताएं, जल्दी। इसका सही आंसर होगा गदर पार्टी का सैन फ्रांसिस्को। आप सभी को पता है 1913 में गदर पार्टी की स्थापना हुई थी, 21 अप्रैल 1913, डेट भी लिखी है। सोहन सिंह भाकना के द्वारा गदर पार्टी की स्थापना की गई थी। ये पार्टी हिंदुस्तानी गदर नामक पत्र प्रकाशित करती थी जो उर्दू, गुजराती, पंजाबी में प्रकाशित होता था। तो गदर पार्टी की स्थापना सोहन सिंह भाकना के द्वारा 21 अप्रैल 1913 को सैन फ्रांसिस्को में की गई थी। अगला प्रश्न, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान कहां पर अंतरिम सरकार बनी थी जिसके राष्ट्रपति महेंद्र प्रताप थे? ऑप्शन नंबर ए अफगानिस्तान में बनी थी अंतरिम सरकार, ऑप्शन नंबर बी जर्मनी में बनी थी, option number C Singapore. Please संभल कर, ऑप्शन बहुत खतरनाक है, ठीक है, और ऑप्शन नंबर डी तुर्की।
Very very good, very very good, very very good, very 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 good. Option number A, अंतरिम सरकार अफगानिस्तान में बनी थी। अफगानिस्तान के काबुल में 1915 में पहली अस्थायी सरकार का गठन किया गया था, ठीक है। इसके प्रधानमंत्री, ठीक है, अपने भोपाल के बरकतुल्ला बने थे, जिनके नाम पर बरकतुल्ला कॉलेज है, वो ठीक है, और ये इनका संबंध भोपाल से है, ठीक है। इस सरकार को जर्मनी और रूस ने मान्यता प्रदान करी थी। तो कौन से दो देशों ने मान्यता प्रदान करी थी इस सरकार को? जर्मनी और रूस। Got it. अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन कमाटा गुरु घटना से संबंधित था? जल्दी जल्दी, आधे से ज्यादा लोग, 30 प्रश्न ही हजम नहीं हो रहे और 30 प्रश्न के अंदर 100 फैक्ट है मिनिमम, 150 फैक्ट से 100 फैक्ट के फैक्ट के बीच में डेली आपका प्रश्न वेरिएट होता है, तो गिव अप नहीं करना है, इसलिए हमेशा मोटिवेट करते रहती हूँ। तपना तो पड़ेगा अगर डिप्टी कलेक्टर बनना है। जल्दी आंसर दो, जल्दी, ठीक है, सोना नहीं है। सरदार अजीत सिंह, बाबा गुरुदत्त सिंह कमाटा गुरु खान, सरदार मोहन सिंह, सरदार सॉरी मदद लाल ढींगरा। बताएं कमाटूगारा जो जापानी जहाज था, बिल्कुल इजी, बाबा गुरुदत्त सिंह 1914 की ये घटना है। आगे देखते हैं डिस्क्रिप्शन में, कमाटा गुरु प्रकरण जो है 1914 में घटा था। इस प्रकरण के अंतर्गत कनाडा की सरकार ने उन भारतीयों पर कनाडा में घुसने पर पूरी तरह प्रतिबंध लगा दिया था जो भारत से सीधे कनाडा ना आया हो, है ना। ये कमाटा गुरु जो कांड था वो बाबा गुरुदत्त सिंह अपने जहाज लेकर जा रहे थे तब पर हुआ था, जिस पर 376 यात्री सवार थे और इनको कनाडा में घुसने नहीं दिया गया था। 376 यात्री कितने? 376, 376। आगे बढ़ते हैं, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का प्रथम भारतीय अध्यक्ष कौन था? पहला सर हरसिंह गौर, सर वल्लभ भाई पटेल, विट्ठल भाई पटेल और option number D Purushottam Das Tandon. जल्दी बताओ, लास्ट प्रश्न की ओर बढ़ने वाले हैं, जल्दी जल्दी, more energy, release the power. Very very good Stuti Singh ji, very very good Priyanshi ji, very good. Central legislative assembly के पहले भारतीय अध्यक्ष थे विट्ठल भाई पटेल और ये 1925 में बने थे अध्यक्ष। कौन थे? विट्ठल भाई पटेल 1925 में बने थे। सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली भारत की विधायिका थी, इसे भारतीय विधानसभा और शाही विधानसभा भी कहा जाता है। यह इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल का निचला सदन हुआ करता था, जो भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत बनाया गया था। तो किस अधिनियम के तहत? तो भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत बनाया गया था। और याद रखिएगा 8 अप्रैल उन्नीस को क्रांतिकारी भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने दिल्ली की केंद्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली पर बम फेंका था। इस घटना को आधुनिक भारतीय इतिहासकारों में सेंट्रल असेंबली बम कांड के रूप में जाना जाता है। तो पूरे इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। एक बार मुझसे सुन रहे हो बेटा, एक बार खुद अपने पेन कॉपी में यहाँ पर अभी बैठकर देख रहे हो तो लिख रहे हो, और तीसरी बार जब मैं ये Telegram पर इसकी पीडीएफ दूंगी उसको पढ़ोगे तो तीन बार पूरे इंपॉर्टेंट फैक्ट जा रहे हैं, पूरे इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ये प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर गलत हुआ ना तो सबसे ज्यादा पछतावा होगा कि यार आता हुआ प्रश्न गलत हुआ। और धुआंधार तरीके से आज का लास्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा, सारे लोग देंगे इसके आंसर। 1965 में भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? Who was the Prime Minister of India during the Pak Indo War 1965? Option number A Jawaharlal Nehru, option number B Indira Gandhi, option number C Lal Bahadur Shastri, option number D P V Narasimha Rao. और बिल्कुल आंसर गलत नहीं होना चाहिए, जल्दी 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 दीजिए आंसर। वेरी वेरी गुड, सही आंसर है option number C Lal Bahadur Shastri ji. Very very good. Shoaib Qureshi Balaghat से हैं, option number C. Very very good, almost सभी के आंसर सही। शास्त्री जी, रजित जी, मंगल जी, एसपी जी, गौरव रघुवंशी जी, रवि प्रिंस जी, मुकेश जी, रोशनी जी, रितु जी, रानी जी, मयंक जी, अंशुल पवार जी, मृदुल जी, हेमलता जी, प्रियांशी जी, वेरी वेरी गुड। ठीक है, तो ये आप अगर यहाँ पर देखेंगे तो भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान शास्त्री जी ने नारा भी दिया था जय जवान जय किसान, और बाद में फिर इसको एक्सटेंड किया गया था जय जवान जय किसान को, आपको पता है किसके द्वारा। और ये भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे और इनके मरने के बाद में उन्नीस सौ पैंसठ सॉरी छियासठ में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। और इनकी मृत्यु कहाँ हुई थी आपको सभी को पता है। लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु विदेश में ताशकंद में हुई थी, जो आज भी मिस्ट्री बनी हुई है। इस प्रकार धुआंधार तरीके से 100 से 150 फैक्ट को हमने 30 प्रश्न के अंदर सफलतम डे फोर में कंप्लीट करा। और अभी हमारी यूनिट नंबर एक खत्म नहीं हुई है, है ना। एक यूनिट से इतने सारे क्वेश्चन जा रहे हैं, आप देख रहे हो, और फिर सेकंड राउंड में क्वेश्चन जाएंगे, फिर थर्ड राउंड में क्वेश्चन जाएंगे। रिक्वेस्ट है आप अपने साथ ईमानदारी के साथ तैयारी करें। और ये अंतिम प्रश्न के साथ डे फोर खत्म होता है। मिलते हैं कल के वीडियो लेक्चर में। Thank you, thank you so much. हाँ जी, सोएब जी बोला thank you, thank you so much. मिलते हैं कल, रिवीजन करिए। धन्यवाद, गुड नाइट, जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल।